नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 10 प्रमुख खबर जानते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए राज्यों के मुख्यमंत्री के साथ संवाद करेंगे। सरकार के सूत्रों ने संकेत दिया है कि संक्रमण से निपटने के तरीके पर चर्चा करने के अलावा लॉकडाउन की समय अवधि बढ़ाए जाने पर भी चर्चा होगी। हालांकि कुछ राज्य लॉकडाउन को 3 मई के बाद भी बढ़ाने को इच्छुक हैं ताकि संक्रमण पर पूरी तरह से नियंत्रण हो सके। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार आज राज्य के कई जिलों में बारिश के साथ साथ आंधी और ओले भी पड़ सकते हैं। मौसम विभाग के अनुसार पलामू, गढ़वा, हजारीबाग, रामगढ़, बोकारो, देवघर, गुमला, पाकुड़, धनबाद, सिमडेगा, खूंटी के जिलों के कुछ भागों में 2-3 घंटों में बारिश होने की संभावना है। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा विभाग ने जारी किया गाइडलाइन, कहा बदलना होगा पढ़ाई का विकल्प। सूत्रों के अनुसार लॉकडाउन में सरकारी स्कूलों के बच्चों के पठन पाठन के लिए झारखंड परियोजना द्वारा लर्निंग मटेरियल भेजा जा रहा है। कक्षा 1 से 12वीं तक के लगभग 42 लाख बच्चों को लॉकडाउन समाप्त होने के बाद इसे जारी रखा जाएगा। आने वाले दिनों में सरकारी स्कूलों के पठन पाठन में ऑनलाइन को बढ़ावा दिया जाएगा। मैट्रिक इंटर की परीक्षा की तैयारी के लिए स्कूलों में विशेष कक्षा चलाया जाता है, जो अब परीक्षार्थियों को ऑनलाइन लर्निंग मटेरियल व कक्षा के माध्यम से परीक्षा की तैयारी कराई जाएगी। झारखंड में 15 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जिसकी जानकारी स्वास्थ्य सचिव नितिन मदन कुलकर्णी ने दिया। झारखंड में अब संक्रमितों की संख्या 67 से बढ़कर 82 हो गई है, जबकि 13 लोग ठीक हुए हैं और 3 की मौत हुई है। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या 26,917 हो चुका है। झारखंडी मजदूरों के सहायता हेतु बना मुख्यमंत्री विशेष सहायता ऐप से अब तक 2,10,000 मजदूरों को खाते में एक एक हजार रुपये सहायता राशि भेज दी गई। झारखंडी मजदूर की संख्या 9,40,000 के लगभग है। मुख्यमंत्री ने सभी मजदूरों से आग्रह किया कि वे ऐप के माध्यम से अपना डिटेल भेजें, जिससे सहायता राशि भेजी जा सके। ऐप रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि 29 अप्रैल तक बढ़ा दिया गया है। वहीं मजदूरों को कहने पर ऐप में हुई गड़बड़ी को भी सुधार किया गया। गढ़वा जिला में 2 बच्चों भी मिले पॉजिटिव। अब गढ़वा में कुल 3 संक्रमित मरीज हो चुके हैं। दोनों बच्चे 10 और 12 साल के बताए जा रहे हैं। ये बच्चे उसी संक्रमित परिवार के सदस्य हैं जो 22 अप्रैल को पहला पॉजिटिव पाए गए थे। रांची में लॉकडाउन के दौरान व्हाट्सएप से कर सकेंगे ऑर्डर। सूत्रों के अनुसार रांची जिला प्रशासन का कहना है कि सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का हर हाल में पालन किया जाएगा। जेट के अध्यक्ष पंकज चौधरी ने बताया कि दुकानों के सामान घेरा बनाकर सामानों की बिक्री की जाएगी। वहीं प्रयास होगी कि फ़ोन कॉल या व्हाट्सएप से भी ऑर्डर लिया जाए।
Ranchi rims में अब कोबाज अड़सठ सौ R T P C R machine लगेंगे। सूत्रों के अनुसार संक्रमण जांच की संख्या बढ़ाने के लिए रिम्स प्रबंधक ने राज्य सरकार से कोबाज अड़सठ सौ रियल टाइम पीसीआर मशीन खरीदने का प्रस्ताव दिया है। कोबाज अड़सठ सौ मशीन एक शिफ्ट में चौदह सौ से सोलह सौ सैंपल की जांच कर सकती है। जर्मनी की इस मशीन की कीमत करीब डेढ़ करोड़ रुपया है। हम आपको बता दें कि अभी प्रतिदिन 400 सैंपल ही जांच हो पा रही है, जिसका रिपोर्ट 48 से 60 घंटे में मिल रही है। प्रवासी मजदूरों के घर वापसी के लिए Hemant Soren ने अमित शाह से की बात। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने गृह मंत्री अमित शाह से फोन कर बात की। उन्होंने कहा कि हमारे पास इतने संसाधन नहीं हैं कि सभी मजदूर और छात्रों को ला सके। तीन मई के बाद मजदूर और छात्रों को लेकर सरकार स्पष्ट दिशा निर्देश दे। सीएम ने गृह मंत्री से कहा है कि मजदूर कोटा, पुणे, हैदराबाद, बेंगलोर, बंगाल, उड़ीसा और पंजाब में लगभग नौ लाख फंसे हुए हैं। धनबाद जिला में संक्रमण को चैन से बांधकर घसीटा। खबरों के अनुसार स्वास्थ्य कर्मियों ने नाटक अभियान चलाया, जिसमें लोगों को इस संक्रमण से बचाव और छुटकारा के बारे में जानकारी दिया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.